तो चलिए, कल है मदर्स डे, अपनी मदर के लिए बनाइए ये healthy ice cream जिसमें ना हमने दूध, शक्कर, ना condensed milk, ना कॉर्नफ्लोर, कुछ नहीं डाला। तो सबसे पहले जैसे कि ये banana chocolate ice cream, तो केले ले रही हूँ मैं, ये चार मीडियम साइज़ बनानाज हैं। पके हुए केले लेने हैं, कच्चा केला नहीं लेना है। और इसको हम बारीक बारीक काट लेंगे इस तरह से। तो बहुत इजी, बहुत यमी और बहुत ही सॉफ्ट ice cream बनती है। कोई कॉर्नफ्लोर, कोई condensed milk या कुछ भी हमने यूज़ नहीं करा है। तो इसको ना हम क्या करेंगे, फ्रीज़ करना रख दिया मैंने। तो फ्रीज़ करने के तीन से चार घंटे के बाद ये देखिए, ये फ्रोज़न बनानाज हैं, इनको ना अच्छे से निकाल लीजिए और डालिए मिक्सर जार में। तो आप बिल्कुल कोई हमने गैस का काम करना ही नहीं है। तो आप अगर एक बच्चे हैं ना तो भी आप बनाइए अपनी मम्मा के लिए। तो देखिए, तो ये देखिए वनीला एसेंस डाल रही हूँ लगभग आधा चम्मच। ये ऑप्शनल है, आपकी चॉइस है, आप डालना चाहते हैं या नहीं। यहाँ पे मैं चीनी यूज़ नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे मैं शहद के दो चम्मच यूज़ कर रही हूँ। आप कुछ भी स्किप कर सकते हैं, मेपल सिरप यूज़ कर सकते हैं या चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, it's all up to you. तो शहद यूज़ किया मैंने। तो अगर आप वीगन बनाना चाहते हैं तो शहद को स्किप करिए। यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच भर के कोको पाउडर डाला है यहाँ पे, और बस इसको ना अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। ये देखिए कितना स्मूथ टेक्सचर आ गया है। इसको ना ऐसे भी बहुत टेस्टी लगती है, बट इसको हम एक बार फिर फ्रीज़ होने के लिए रखेंगे अच्छे से। तो फ्रीज़ होने के बाद ना ये बहुत, एक तो कलर टेक्सचर इसका बहुत अच्छे से हो जाता है सेट। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। इसको चार से पाँच घंटे फिर फ्रीज़र में रख दीजिए या ओवरनाइट। इसको ना कवर करके रखिए, हमेशा कुछ भी फ्रीज़ करते हैं ना तो उसको कवर करके रखते हैं। इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स और चॉकलेट की कतरन और चोको चिप्स कुछ भी डाल के हम इसको रख देंगे। और ये चॉकलेट की कतरन है, आप ऊपर से हम सर्व करेंगे चोको चिप्स डालकर। तो इस तरह से इसको मैंने चार से पाँच घंटे किया फ्रीज़। तो ये लीजिए, मज़ेदार सी ice cream सर्व कीजिए। कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching. Stay blessed.